नमस्कार। कितनी बार बोला शराब नहीं पीना liver सड़ जाएगा रे भाई, ये वाला आपने गाना सुना होगा और आपने देखा होगा मूवीज़ में बहुत बार बताया जाता है कि दारू पीने से liver ख़राब होता है और हम में से सभी लोग यही मानते हैं कि दारू पीने से liver ख़राब होता है। बट आजकल हो ये रहा है कि क्लिनिक में पेशेंट्स आते हैं, वो बोलते हैं ना मैं दारू पीता हूँ ना मैं नॉनवेज खाता हूँ, फिर भी मेरा liver ख़राब हो रहा है, फिर भी fatty liver आ रहा है, तो ऐसा क्यों? ऐसे बहुत से सवाल पेशेंट्स को भी आते हैं, डॉक्टर्स को भी आते हैं। तो आज हमारे पास एक ऐसे डॉक्टर हैं जो कि सारे पेशेंट्स को, सारे डॉक्टर को ये समझाएंगे कि बिना दारू liver कैसे ख़राब होता है, क्या-क्या लक्षण होते हैं, कौन सी रिपोर्ट करनी चाहिए, क्या खान-पान करना चाहिए, वो सारी जानकारी हम उनसे लेंगे। तो इस टॉपिक पे बात करने के लिए कमाल के वक्ता हमारे साथ है डॉक्टर पुष्कर वाघ सर। तो चलिए सबसे पहले उनसे ही पूछते हैं कि सर, बिना दारू के liver कैसे ख़राब होता है?
धन्यवाद अरुण जी, mishraveda चैनल पे आपने मुझे इनवाइट किया। अ, मैं यहाँ पे शुरुआत में एक चीज़ कहना चाहूँगा कि डॉक्टर मालकम ग्लैडवेल एक फेमस ऑथर है और उनकी बुक है जिसका नाम है आउटलायर्स। आउटलायर्स का मतलब होता है कि जो लोग एक्सेप्शनल मतलब झुंड से बेहतर परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो ये आउटलायर कैसे बना जाता, बन सकते हो आप, तो उसके लिए उन्होंने एक ज़रूरी चीज़ बोली है that which is known as ten thousand hour principle. अगर हम किसी भी चीज़ में दस हज़ार से ज़्यादा घंटे बिताते हैं, उसकी प्रैक्टिस करते हैं, तो आपका बेसिक कैरेक्टरिस्टिक कैसे भी हो, आप उस चीज़ में एक्सलेंस हासिल कर पाते हो। तो इस यहाँ पे मुझे आमंत्रित करके और इस विषय पे मुझे बताने का, बात करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, तो कहीं ना कहीं मेरे टेन थाउजेंड आवर्स जो गैस्ट्रोएंटरोलॉजी के फील्ड में है वो उसमें ये कंट्रीब्यूट करेगा, ऐसी मुझे आशा है। तो सबसे पहले मैं आपके धन्यवाद आपके प्रति ये देना चाहूँगा कि यहाँ पे मुझे आमंत्रित किया। जो क्वेश्चन आपने पूछा, जैसे आपने कहा कि बिना दारू के liver खराब होता है क्या, तो भैया दारू से liver खराब होता है ये चीज़ हमें अमिताभ बच्चन जी से लेकर शाहरुख खान तक सभी लोग बताते हैं। शाहरुख खान देवदास में बताते हैं, अमिताभ बच्चन बताते हैं कि दारू पीने से liver खराब हो जाता है। लेकिन कुछ रीजंस ऐसे भी है जहां पे भी liver खराब होता है और शायद इक्कीसवीं शताब्दी में ये रीज़न ज़्यादा मायने रखते हैं। उसमें से जो कुछ रीज़न है उसके पास हम लोग जाएंगे और फिर धीरे-धीरे हम लोग fatty liver की तरफ बढ़ते हैं। तो liver खराब होने का एक कारण हमने देख लिया जो था अल्कोहल। सेकंड रीज़न जो होता है which is also very common, that is viruses. तो वायरस में A B C D E ये फेमस वायरस है, उसमें से जो हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी है, जो बी और सी वायरस के कारण होता है, उससे लॉन्ग टर्म चलने वाला मतलब क्रोनिक हेपेटाइटिस होता है। हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई जो है वो खान पान से उसका इन्फेक्शन होता है और जनरली उससे एक्यूट डिसीज होता है, मतलब कुछ दिन के लिए आपको पीलिया हो जाएगा, बाद में उसके कुछ दिन बाद, एक डेढ़ दो महीने बाद आप स्वस्थ हो जाओगे। तो वायरस ये एक चीज़ हो गई। दूसरी और एक चीज़ होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, हम लोग कुछ भी ड्रग लेते हैं, हम लोग कोई भी दवाई जब लेते हैं या फिर हम लोग मुंह से जो कुछ खाते हैं वो liver बाईपास करके liver के मार्ग से होता हुआ हमारी बॉडी में पहुंचता है या फिर हमारे खून में पहुंचता है। तो ड्रग्स, विभिन्न प्रकार की दवाइयाँ, ये भी liver खराब होने का कारण हो सकती है, क्योंकि इन सब का परिणाम, इन सब का प्रभाव हमारे liver पे होते हैं। तो ड्रग इंड्यूस्ड liver डिसीजेस जो स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज में drug induced hepatitis, drug induced liver disease, ये एक महत्वपूर्ण कारण है। तो ये भी चीज़ महत्वपूर्ण हो गई। हमने दो चीज़ें देख ली, हमने वायरसेस देख लिए, हमने ड्रग्स देख लिए। तीसरा कारण जो है, अल्कोहल एक कारण आपने पहले ही बता दिया। आगे आने वाला जो कारण है जिसमें liver में फैट एक्यूमुलेट होता है और फैट ये एक रीजन है जिसकी वजह से liver खराब होता है। अब ये liver दारू पीना भी ही liver में फैट क्यों तैयार होता है, वो किस तरह से liver में एक्यूमुलेट होते जाता है और liver को किस तरह से खराब करता है, इसके बारे में विस्तृत चर्चा अब हम करेंगे।
बहुत ही कमाल की बात बताई सर आपने कि liver जो ख़राब होता है वो केवल दारू से ही नहीं, उसके वायरस इन्फेक्शन से भी हो सकता है, मेडिसिन से भी हो सकता है। सर fatty liver के बारे में बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं liver के बारे में। इसके बारे में कुछ आयुर्वेदा में कहीं पे बताया गया है क्या liver के बारे में?
ये बहुत अच्छा सवाल है और बिल्कुल बताया गया है। आयुर्वेद में liver को यकृत इस नाम से बताया गया है। आयुर्वेद की एक विशेषता यह है कि आयुर्वेद में जिस किसी अवयव को, जिस किसी धातु विशेष को जो नाम दिया जाता है उसके पीछे आयुर्वेद की कुछ भूमिका होती है। फॉर एग्जाम्पल liver हमने जो देखा तो liver ये शब्द बेसिकली ग्रीक वर्ड हिपैट या हिपार नाम का एक वर्ड है और जिसका मीनिंग है आनंद देना, आनंद, प्लेजर देना।
ओके,
तो ये इस हिपार का मीनिंग है। और कमाल की बात यह है, इस यकृत को ही आयुर्वेद में कालेयक भी कहा गया है।
काली
हाँ, कालेयक तो कम आनंदम ददाती, जो आनंद देता है उसे कालेयक कहा गया है। तो कहीं ना कहीं ये कालेयक, ये जो नाम आयुर्वेद में बताया गया है और उससे कहीं ना कहीं हैप्पीनेस या हिपार ये शब्द आया है, तो ये भी चीज़ शायद liver ये शब्द भी कहीं ना कहीं उसका रिलेशन आयुर्वेद से है, ये हमें पता चलता है। दूसरी और एक बात है कि मॉडर्न साइंस आज जो हमें बताता है कि liver हमारे मेटाबॉलिज्म जो होता है, मतलब हमारे शरीर में जो चयापचय होता है उसको मॉनिटर करने में बहुत अहम भूमिका निभाता है और उसको कंट्रोल करने में एज ए रेगुलेटर के तौर के बहुत बड़ी भूमिका liver निभाता है। तो उसमें proteins metabolism, fat metabolism, carbohydrates metabolism, इन सब में शुगर का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। और जैसे मैंने बताया कि आयुर्वेद में इसका नाम दिया यकृत।
ओके।
तो इस शब्द की उत्पत्ति ऐसे है कि यम संयमनम संयमम नियमनम करोति तद यकृत। तो जो नियमन करता है, जो संयम करवाता है, वो यकृत है। तो जो चीज आज मॉडर्न साइंस कहती है कि रेगुलेशन करना, नियमन करना, कंट्रोल करना, हमने कुछ चीज खा ली लेकिन उसमें से कौन सी चीज, उसमें से कौन सा पार्ट कितनी मात्रा में मेरे ब्लड में जाएगा, इसका कंट्रोल करने वाला कौन है? तो ये कंट्रोल करने वाला liver है और यही चीज यकृत यह शब्द हमें बताता है। सो liver को आयुर्वेद में यकृत कहा गया है और जिसका काम अलग-अलग हमारे शरीर में जो होने वाली क्रियाएं होती है उनको नियमन करना ये liver का काम है।
हम्म।
ये चीज हो गया। आयुर्वेद में आयुर्वेद की विचार करने की जो पद्धति है उसमें सिर्फ एक अवयव विशेष को महत्व दिया गया है ऐसे नहीं है।
हम्म।
उसमें बेसिकली तीन दोष जिसे हम लोग वात पित्त कफ कहते हैं उनका महत्व है। और आयुर्वेद शारीर रचना से ज़्यादा, मतलब कोई ऑर्गन किस तरह से दिखता है उससे ज़्यादा वो काम किस तरह से करता है, जिसको हम लोग फिजियोलॉजी या आयुर्वेद की भाषा में शारीरिक क्रिया कहते हैं, उस शारीरिक क्रिया पे आयुर्वेद ज़्यादा फोकस करता है। तो अगर हम लोग यकृत के संदर्भ में, liver के संदर्भ में देखेंगे तो आयुर्वेद के दृष्टिकोण से liver रक्तवह स्रोतस का मूल स्थान है। तो इसका अर्थ यह हो गया कि शरीर में ब्लड से रिलेटेड जो अलग-अलग प्रॉब्लम्स आएंगे तो आयुर्वेदिक जो व्यक्ति होगा या आयुर्वेदिक वैद्य होगा, आयुर्वेदिक डॉक्टर होगा, वो कहीं ना कहीं उसकी जड़ liver में ढूंढने का प्रयास करेगा। तो ये आयुर्वेद का वैशिष्ट्य है, मैं ऐसे मानता हूं, क्योंकि मॉडर्न साइंस की विचार करने की एक पद्धति है, वो उनके दृष्टिकोण से सही है। आयुर्वेद की भी खुद की विचार करने की जो पद्धति है वो आयुर्वेदिक दृष्टिकोण से ज़्यादा सटीक है। तो हम लोग इन दोनों को समझने का प्रयास करेंगे, लेकिन हमारा जो मुख्य विषय या फिर जो प्रतिपाद्य विषय होगा उसमें हम लोग विशेषतः आयुर्वेद को प्रमाण मानते हुए इस विषय का विचार करेंगे।
सर बहुत एक आपने नया शब्द बताया कालियक नाम का, कि liver के बारे में एक ऐसा भी शब्द आया है और liver मतलब यकृत जिसे हम कहते हैं वो कंट्रोल करता है, ये भी एक अच्छी चीज़ हमें जानने मिली। सर हम आपने बोला तीन दोषों के बारे में, वात पित्त कफ के बारे में। सर आयुर्वेद में कई बार ऐसे बताया गया है कि कई ऑर्गन गर्भ में जब बच्चा होता है, जब माँ के पेट में होता है, तब उनके बहुत सारे ऑर्गन्स बनते हैं। ऐसा सर liver के बारे में भी कुछ डिटेल्स आई है क्या?
हाँ, तो जो विषय आपने प्रारंभ किया उसमें मातृज और पितृज ऐसे भाव गर्भ में बताए बताए गए हैं, उस और भी कुछ भाव है, लेकिन मातृज मतलब क्या, कोई कुछ अवयव ऐसी होती है जिनके संगठन में विशेषतः मदर से आने वाले जो जीन्स होते हैं उनका ज़्यादा सहयोग होता है, ऐसा आयुर्वेद मानता है। और जो हमारी बॉडी में सॉफ्ट ऑर्गन्स है, मतलब जो सॉफ्ट होते हैं मृदु मातृजानी, ऐसे आयुर्वेद कहता है कि जो अवयव मृदु है वो मातृज भाव है, ऐसे कहा गया है। तो हमारी बॉडी में इंटेस्टाइन्स हो गया, liver हो गया, हृदय हो गया, ये मातृज अवयव है। तो ये जो liver है ये मातृज अवयव हो गया नंबर वन। और जैसे मैंने कहा कि मृदु मातृजानी कि कैसे होना चाहिए, ये अवयव सॉफ्ट होने चाहिए। अगर इनका सॉफ्टनेस कम होके इनमें कड़ापन आना शुरू हो जाए, फॉर एग्जाम्पल हम इस चीज़ को इस तरह से समझते हैं, हम लोग एक रबर का टायर लेते हैं जो हम लोग गाड़ी में लगाते हैं। सपोज आपने वो गाड़ी चलाई नहीं, गाड़ी सिर्फ धूप में खड़ी है, ऐसे समय में भी अगर आप उसको चार पाँच साल वैसे ही रखते हैं तो उस रबर की इलास्टिसिटी, उसका लचीलापन कम हो जाता है। उसी तरह से हमारा liver भी जो है एक रबर की तरह है, सॉफ्ट ऑर्गन है, उसमें इलास्टिसिटी है, लचीलापन है। अगर यह लचीलापन समाप्त हो जाता है और अगर हमारा liver कड़ा होने लगता है, कठोर होने लगता है, तो उसका मृदु मातृज जो भाव था वो कम हो गया, वो पितृज भाव की तरफ चला गया और उसकी वजह से liver में प्रॉब्लम आने की शुरुआत हो जाती है, जिसको ही हम लोग आजकल न, जिसको आयुर्वेद में खरीभूत यकृत कहा गया है, मतलब कड़ा हो गया है ऐसा यकृत, और जिसको आज हम मॉडर्न मेडिसिन की लैंग्वेज में जिसको हम लोग सिरोसिस ये नाम देते हैं।
ये भी एक बहुत अच्छी चीज़ हमें जानने को मिली कि जब हम गर्भ में होते हैं तब कुछ जो हमारे ऑर्गन्स है वो माँ के जो जीन्स होते हैं उनका ज़्यादा इम्पैक्ट होता है, कुछ के कुछ ऑर्गन्स पे पिता के जीन्स का ज़्यादा इम्पैक्ट होता है। पर liver जो है, सर ने जैसे बताया कि माँ के शरीर, माँ के जो जीन्स होते हैं उसका इम्पैक्ट ज़्यादा होता है। liver एक सॉफ्ट ऑर्गन है और अगर इसमें किसी भी कारण से वो ज़्यादा कड़क होने लग गया या उसका सॉफ्टनेस जाने लग गया तो सिरोसिस जैसी जो बीमारियां हैं वो हमें देखने मिलती है। तो सर अगला सवाल फिर मेरा यहीं से आता है कि सर वो कौन से कारण है जिसके कारण ये liver जो है ख़राब होना चालू हो जाता है? खान पान की ऐसी कोई आप गलतियां जो आपने देखी होगी जो लोग करते हैं और liver ख़राब होता है?
तो एक तरह से देखा जाए तो ये एक बहुत बड़ा और विस्तृत विषय है, तो उसके कुछ जो महत्वपूर्ण बिंदु है उन बिंदुओं को स्पर्श करना मैं चाहूँगा।
हाँ हाँ।
तो जैसे हमने देखा था, अब मैं आयुर्वेद के हिसाब से बात करूंगा। जो जैसे मैंने कहा कि आयुर्वेद की जो मान्यता या फिर आयुर्वेद की जो विचारधारा है उसको ध्यान में रखते हुए मैं बात करूंगा। तो आयुर्वेद में liver के बारे में यह भी बताया गया है कि पित्त के अलग अलग प्रकार होते हैं।
जी।
उन प्रकारों में रंजक पित्त नाम का जो पित्त होता है वो liver में होता है, ऐसे आयुर्वेद में बताया गया है। और आयुर्वेद में एक चीज ऐसी भी बताई गई है, हमने देखा था कि liver रक्त वह स्रोतस का मूल स्थान है, मतलब एक तरह से ब्लड का हेडक्वार्टर बॉडी में कौन सा है, तो आयुर्वेद के हिसाब से वो liver है, वो हार्ट नहीं है। ये चीज यहाँ पे हमें ध्यान में रखनी चाहिए कि आयुर्वेद कहता है कि नहीं, वो liver है, रक्त व स्रोतस का मूल liver है। तो जो जो चीजें रक्त को दूषित करेंगी वो सभी चीजें liver के स्वास्थ्य पे अनुचित प्रभाव डालेंगी।
सर ये लाइन फिर से एक बार बताइए।
जो जो चीजें रक्त धातु को दूषित करेंगी वो liver के स्वास्थ्य पर अनुचित प्रभाव डालेंगी, नंबर वन।
हाँ हाँ।
सेकंड नंबर, ऐसे बताया गया है यकृत में रहने वाला रक्त होता है, यह रक्त व स्रोतस का मूल स्थान है। और आयुर्वेद में ऐसे बताया गया है कि यह रक्त और पित्त इसमें आश्रय आश्रयी भाव है। तो शायद ये समझने में थोड़ी दिक्कत होगी, लेकिन आश्रय आश्रयी भाव क्या होता है, तो समझो एक घर है, उसमें आदमी एक आदमी रहता है, तो ये घर जो हो गया ये हो गया आश्रय, और उस घर में रहने वाला जो आदमी है उसे आश्रय कहा जाता है जो उस घर में रहता है। तो रक्त ये एक तरह से घर हो गया और इस रक्त के अंतर्गत पित्त रहता है। इसलिए सुश्रुत जी सूत्र स्थान के 21वें अध्याय में कहते हैं कि जिन जिन कारणों से रक्त दूषित होता, पित्त दूषित होता है, उन सभी कारणों से रक्त भी दूषित होता है। उसको ये इस शब्द में कहते हैं कि अनुष्ण शीत मधुरम स्निग्धम रक्तम च वर्णतः शोणितम गुरु विश्रम च स्यात् विदाहश्चास्य पित्तवत। तो यहाँ पे जो लास्ट दो शब्द है वो इंपॉर्टेंट है, स्यात् विदाहश्चास्य पित्तवत, मतलब जिन जिन कारणों से पित्त दूषित होगा उन सभी कारणों से रक्त भी खराब होगा। तो ये बता दिया सूत्रस्थान के 21वें अध्याय के 17वें श्लोक में।
ओके।
सात आठ श्लोक आगे जाने के बाद यह सुश्रुत जी हमें क्या बताते हैं, देखिए सुश्रुत जी बताते हैं कि थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि पित्त को जो जो दूषित करेगा वो रक्त को दूषित करेगा, लेकिन कुछ स्पेसिफिक रीजन ऐसे भी है जो विशेष रूप से रक्त धातु की दुष्टि करते हैं।
जी।
और वो कारण कौन से हैं, अगर उनको हम जान पाए तो वो रक्त को दूषित करने वाले कारण है। रक्त को दूषित करने वाले कारण मतलब रक्त व स्रोतो मूल को दूषित करने वाले कारण होंगे और वही यकृत को भी दूषित करेंगे, ऐसे हम लोग लॉजिक से बता सकते हैं। तो वो कारण कौन से है उसकी तरफ हम लोग जाएंगे। तो द्रव स्निग्ध गुरु आहार ही ऐसे बताया गया है। तो देखिए यहां पे तीन शब्द आए, द्रव स्निग्ध गुरु, जिसमें द्रवता ज्यादा है, जिसमें स्निग्धता ज्यादा है, और गुरु इस शब्द का अर्थ आयुर्वेद में जो पचने में भारी होता है उसे गुरु कहा जाता है। तो जो आहार ज्यादा द्रव है, ज्यादा स्निग्ध है और पचने में भारी है, तो यहां पे पिक्यूलरिटी क्या है? तो जैसे हमने देखा था कि पित्त को बढ़ाने वाले जो सभी हेतु होते हैं वो कैसे होते हैं? वो उष्ण होते हैं, क्योंकि पित्त उष्ण होता है।
जी, उष्ण मतलब सर गरम।
उष्ण मतलब गर्म, वो हेतु साथ में रुक्ष होते हैं जनरली, और वो हेतु पित्त लघु होता है, इसलिए वो हेतु लघु होते हैं।
जी। हम्म हम्म।
लेकिन रक्त को दूषित करने वाली चीजें यहां पित्त से अलग है।
जी।
तो गुरु स्निग्ध और द्रव रसात्मक ऐसा जो आहार होगा वो पित्त को दूषित करेगा।
हम्म।
तो ऐसे आहार में कौन से रस आते हैं, ऐसे अगर हम लोग देखना चाहे तो विशेषतः अम्ल और लवण रस, ये दोनों रस स्निग्ध है, ये लघु है, लेकिन ये दोनों रस द्रव प्रधान है और स्निग्ध है। तो जो जो खट्टी चीजें हम लोग ज्यादा मात्रा में खाएंगे तो इसमें पानी पूरी से लेकर टोमेटो केचप तक अलग-अलग चीजें आ जाती हैं। और आयुर्वेद में ऐसे भी बताया गया है कि अत्यम्लम जरा साक्षात, ऐसे वाग्भट बताते हैं। तो जरा शब्द का मतलब यहां पे बुढ़ापा होता है। तो आप जितना ज्यादा अम्ल पदार्थ खाओगे, जितना ज्यादा मात्रा में आप खट्टा खाओगे, उतने जल्दी आप बूढ़े होते जाओगे, ये आयुर्वेद बताता है। तो आप पानीपुरी खाते हैं, आप विनेगर जैसी चीजें खाते हैं, बहुत से लोग एप्पल सीडर विनेगर मॉर्निंग में पीते हैं और वो हेल्दी है इसलिए पीते हैं।
जी जी जी। हाँ।
तो बहुत बार ये भी चीज देखना जरूरी होता है कि मैं जब मेरे प्रैक्टिस में पेशेंट्स देखता हूं तो मोस्टली मैं ये चीजें उनसे पूछता हूं कि हेल्दी रहने के लिए स्पेशली आप क्या कहते हैं, और वहां से उनका डिजीज पकड़ में आ जाता है। ऐसे में ऐसे मैंने बहुत बार देखा है। तो अगर आप विनेगर ले रहे हो मॉर्निंग में, अगर आप ज्यादा मात्रा में हफ्ते में दो दो तीन तीन बार आप पानी पूरी खा रहे हो, आज आजकल बहुत से कॉलेज गोइंग लड़कियां होती है वो इमली की गोली होती है वो खाती है।
जी जी।
तो ऐसी चीज अगर आपके खाने में है तो वो धीरे धीरे आपके रक्त को दूषित कर रही है और आपके रक्त को दूषित करते हुए कहीं ना कहीं धीरे धीरे वो आपके liver को भी दूषित कर रही है।
उसी तरह से लवण रस मतलब ज़्यादा जो खारा है जिसमें एक्सेसिव सॉल्ट है, ऐसी चीज़ें। यहाँ पे अरुण जो हम लोग एक चीज़ ध्यान में रखेंगे कि तीन चार चीज़ें ऐसी है जो नेचुरल प्रिजर्वेटिव्स है, और जो चीज़ें ज़्यादा दिन तक हमें ऐसे लगता है कि ज़्यादा दिन तक वो हमें खानी है या फिर एक बार बनाते हैं हम लोग ज़्यादा दिन तक कंज्यूम करते हैं, ऐसे सभी चीज़ों में एक तो शुगर ज़्यादा होगी because that is natural preservative, या उसमें सॉल्ट ज़्यादा होगा।
जी। हम्म
यहाँ पे हम लोग चिप्स देख सकते हैं, बिस्कुट देख सकते हैं, इन सब में एक्स्ट्रा सॉल्ट होता है, या फिर उसमें सॉल्ट ज़्यादा होगा, या फिर इसमें शुगर ज़्यादा होगी, या फिर उसमें फैट ज़्यादा होगा।
जी। ओके।
क्योंकि ये तीनों चीज़ें नेचुरल प्रिजर्वेटिव्स है, इसलिए मैं ऐसे कहता हूं कि स्वस्थ होने के लिए ज़्यादा कुछ मत करो, जो चीज़ खाने के लिए आपको पैकेट खोलना पड़ता है वो चीज़ मत खाओ।
ओके।
एक शब्द में या फिर एक वाक्य में अगर मुझे बताना है कि क्या हेल्दी है क्या अनहेल्दी है, ओवरऑल डिसीज पर्सपेक्टिव में कोई भी डिसीज आप ले लो तो उसमें जो चीज खाने के लिए आपको पैकेट खोलना पड़ता है, मतलब जिसमें प्रिजर्वेटिव है, तो वो प्रिजर्वेटिव जो मैंने कहा वो नेचुरल प्रिजर्वेटिव्स हो सकते हैं या फिर आर्टिफिशियल प्रिजर्वेटिव्स जो अलग-अलग होते हैं वो भी हो सकते हैं। वो जिस चीज़ में है वो चीज़ अगर हम लोग कम खाएंगे तो हमें liver से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी कम होंगी और ओवरऑल हम कम बीमार पड़ेंगे। तो जैसे हमने देखा कि यहाँ पे अम्ल रस आ गया, यहाँ पे लवण रस आ गया। और भी एक चीज़ यहाँ पे महत्वपूर्ण है जो दूसरी लाइन में बताते हैं, तो खाने के बारे में कुछ चीज़ें हमने देख ली। दिवा स्वप्न, दिन में सोना, ये चीज liver के लिए खराब है, ये रक्त धातु को दूषित करने वाली है, ऐसे आयुर्वेद बताता है। आयुर्वेद में बताया गया है कि ग्रीष्म ऋतु छोड़ के, ग्रीष्म मतलब गर्मी, समर सीजन, और उसमें भी जब एक्सट्रीम गर्मी होती है, लगभग हम, हम लोग अगर देखेंगे तो अप्रैल, मई और जून का महीना, नॉर्थ में जाएंगे तो नॉर्थ में जून में भी काफ़ी गर्मी होती है, जब लू चलती है, ऐसे समय में वातावरण में बहुत ड्राइनेस आ जाता है, तो ऐसे समय में आप दिन में सो सकते हो, लेकिन अदरवाइज बाकी किसी भी ऋतु में दिन में सोना आयुर्वेद में निषिद्ध बताया गया है, जो नहीं करना है।
ओके।
तो दिन में सोने से स्निग्धम प्रस्वपनम दिवा, दिन में सोने से शरीर में स्निग्धता ज्यादा बढ़ती है, और हमने देखा है कि स्निग्धता अतिरिक्त मात्रा में होगी तो वो रक्त को दूषित करेगी, रक्त को दूषित करेगी, यकृत को दूषित करेगी।
ओके।
तो ये स्निग्धता जो है ये यकृत के लिए हानिकारक है। और मॉडर्न साइंस भी आज कहता है कि जिन लोगों को स्लीप एपनिया की शिकायत होती है, अब ये स्लीप एपनिया क्या हो गया, तो स्लीप एपनिया मतलब जो लोग खर्राटे ज्यादा मारते हैं, जिसे हम लोग कुंभकर्ण कह सकते हैं, बहुत खर्राटे मारता था।
हाँ हाँ।
और जनरली लोगों की धारणा ये होती है कि कोई आदमी अगर ज्यादा खर्राटे मार रहा है इसका मतलब वो चैन से सोता है।
हाँ हाँ।
तो ये चीज, ये धारणा गलत है। तो जो आदमी ज्यादा खर्राटे मारता है उस खर्राटों की वजह से उसकी नींद बार-बार टूटती है, और ऐसे लोगों को स्लीप एपनिया होता है, मतलब वो दिन भर में भी स्लगिश फील करते हैं, दिन भर में भी उनकी नींद पूरी नहीं होती है, इसलिए ट्रेन में बैठने के लिए जगह मिल गई, दूसरे तीसरे मिनट में भाई साहब खर्राटे ले रहे, तो उनको आप उनका बाकी टेस्ट करो ना करो, उसको देख के मैं पहचान जाता हूं कि इसके liver में फैट है। तो इतनी ये चीज इससे एसोसिएटेड है। तो स्लीप एपनिया, दिन में ज्यादा सोना, रात में समय पे न सोना, उसकी वजह से ये तकलीफ बढ़ती है, स्लीप एपनिया डेवलप होता है। And this sleep apnoea is one of the contributing factor for fatty liver. उसी तरह से आयुर्वेद ऐसे भी बताए कि बताता है कि क्रोध ज्यादा करना, इस चीज की वजह से भी रक्त धातु दूषित होता है। तो ज्यादा गुस्सा करना, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि मतलब एकदम गर्म तवे की तरह होते हैं, एक बूंद उस पर गिरी नहीं कि उसकी एकदम भाप हो गई। ऐसे हमेशा चिड़चिड़े लोग जो होते हैं उनका भी liver जल्दी खराब होगा, ये आयुर्वेद बताता है।
ओके,
तो इसके लिए दिमाग शांत रखना ये भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये चीज़ दुनिया की कोई पैथी नहीं बताएगी, ये चीज़ मेरा आयुर्वेद बताता है।
अरे वाह।
और इसके लिए मैं कहता हूं कि ये आयुर्वेद की विशेषता है कि सिर्फ खाने से रिलेटेड हेतु नहीं है, सिर्फ बिहेवियर से रिलेटेड हेतु नहीं है कि मेरे मानसिक स्थिति कैसी है उसका भी क्या परिणाम होता है, उसके ऊपर भी डिटेल हमारा आयुर्वेद बताता है। ये इसकी विशेषता है। उसी तरह से ज्यादा देर तक धूप में काम करना, धूप में श्रम करना, या फिर ऐसे जगह पे काम करना जहां पे आपका हीट से ज्यादा संपर्क आता है, मतलब कुछ लोग फर्नेस के बाजू में काम करते हैं, कुछ लोग
हाँ हाँ, रसोईया बावर्ची जो
रसोई होते हैं, बावर्ची होते हैं, या या फिर कुछ लोग अलग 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 बॉयलर के बाजू में काम करते हैं जहां पे टेम्परेचर ज्यादा होता है। कुछ लोगों के काम का स्वरूप ऐसा होता है जिनको ज्यादा देर तक आउटसाइड जो साइट्स होते हैं, रोड कंस्ट्रक्शन के साइट्स हो गए, ऐसे जगह पे रहना पड़ता है। तो ऐसे लोगों में भी रक्त धातु बिगड़कर उनको liver रिलेटेड प्रॉब्लम्स होने की शिकायत हो सकती है। तो ये भी चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ मैं बीच में कहना भूल गया कि प्रिजर्वेटिव्स के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, तो प्रिजर्वेटिव्स, तो जो लोग ज़्यादा फ्रोजन चीज़ें खाती है, तो फ्रोजन चीज़ें कहाँ खाई जाती है, तो वेस्टर्न कंट्रीज में खाई जाती है।
जी,
हमारे यहाँ पे हम लोग उतनी फ्रोजन चीज़ें नहीं खाती है, खाते हैं। लेकिन जो लोग स्पेशली शिप पे रहते हैं, मर्चेंट नेवी में जो लोग काम करते हैं, ऐसे लोग जो शिप पे रहते हैं वो बहुत बार ताज़ा भोजन उनको नहीं मिलता है और वो फ्रोज़न चीज़ें ही ज़्यादा खाते हैं।
ओके,
और मेरा प्रैक्टिस में अनुभव ऐसा है कि इन लोगों में fatty liver बहुत आम बात हो गई है। लगभग अगर मैं मेरा आकलन सही है तो मेरा अनुभव ऐसा है, इनमें से 50 टू 60 परसेंट लोग ऐसे होते हैं जिन्हें fatty liver की तकलीफ होती है। तो ये भी चीज़ यहाँ पे बहुत महत्वपूर्ण हो गई। और एक चीज़ आयुर्वेद बताता है कि अजीर्ण और विरुद्धासन, इन दोनों चीज़ों से भी रुक्त धातु बिगड़ता है। तो अजीर्ण मतलब पहले का मोरा मेरा भोजन पचा नहीं है और उसके बाद मैं तुरंत खाना खा रहा हूँ।
राइट।
आयुर्वेद में एक नियम बताया गया है, आजकल लोग दो दो घंटे में खाते हैं, एक एक घंटे में खाते हैं, बहुत सी चीज़ें करते हैं। तो आयुर्वेद में एक चीज़ बताई गई है कि याम मध्य न भोक्तव्यम याम युग्मम न लंघयेत। तो भैया इसका मीनिंग क्या हो गया? एक याम मतलब आप तीन घंटे पकड़ लो, तो एक बार आपने खाया है तो तीन घंटे में एक बार खाने के बाद अगले तीन घंटों तक आपको सिर्फ बात करने के लिए मुंह खोलना है, खाने के लिए नहीं खोलना है।
हम्म।
और याम युग्मम न लंघे, छह घंटे से ज्यादा आपको पेट अपना एम्प्टी नहीं रखना है। तो लगभग छह घंटे से लेकर आठ घंटे तक आप खा सकते हैं, ऐसे बताया है। और स्पेशली ये जो नियम है ये दिन के लिए है, क्योंकि इसका मतलब ये नहीं है कि आपको रात में उठ के भी खाना है। आपने समझो सात बजे भोजन कर लिया, रात के एक बज गए, याम युग्मम न लग गए, तो अभी एक बज गया, अभी डॉक्टर साहब ने बोला था कि छः, अभी छः घंटे हो गए तो एक बजे का अलार्म लगा दिया और खा रहे हैं, ये बात नहीं है। तो ये दिन के लिए नियम है। तो इसके लिए अजीर्णाशन, पहले किया हुआ भोजन पचा नहीं है फिर भी आप खा रहे हो, तो ये भोजन कहीं ना कहीं आपको fatty liver के तरफ ले जाने वाला है, आपके यकृत को, आपको liver को बिगाड़ने वाला है। और अगला जो रीज़न हो गया विरुद्धासन या फिर अध्यशन, इसके बारे में मुझे लगता है कि जितना अवेयरनेस आपके चैनल ने, ने या फिर आपने क्रिएट किया है उसके लिए मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा कि विरुद्धासन ये चीज़ क्या होती है, किस तरह सा अलग अलग तरह का विरुद्ध आहार होता है। मतलब सिर्फ दूध और फल एक साथ नहीं खाना ही इतना ही विरुद्धासन नहीं है, उसके भी बहुत अलग अलग टाइप से उसके बहुत डिटेल वीडियो आपके चैनल पे है। तो मैं हमारे प्रेक्षकों से विनती करूंगा कि वो वो वीडियोस अगर देखेंगे तो उसके बारे में वो और जानकारी पा सकेंगे।
थैंक यू सर, आपने बहुत सारी कमाल की चीज़ें बताई। खास करके सर ने बताया कि ऐसा नहीं कि liver के बारे में आयुर्वेद में कुछ है ही नहीं। सर ने बताया कि सुश्रुत संहिता जो है वो कमाल का जो हमारा आयुर्वेद का ग्रंथ है, उसमें उन्होंने इतनी लंबी लिस्ट दी है कि कौन-कौन सी चीज़ें आपके liver का सत्यानाश कर सकती है, जिसमें सर ने मानसिक हेतु क्रोध, गुस्सा करने से लेके कौन-कौन से फूड आइटम्स है, कौन-कौन सी आदतें हैं वो आपके liver को ख़राब कर सकती है, वो सब बताई। सर अब ये सारी चीज़ें, इसमें बहुत सारे आयुर्वेदिक शब्द थे और कई बार लोगों को आजकल संस्कृत पता ना होने के कारण बहुत सी चीज़ें बाउंस जाती है, जैसे द्रव्य, स्निग्ध, गुरु, ऐसी चीज़ें। तो सर हम और इजी करते हैं लोगों के लिए। आयुर्वेद में सर छह रस बताए गए हैं, मीठा, खट्टा, नमक, तीखा, कड़वा, कसैला। तो सर इन छह रसों में से कौन-कौन से रस हैं और वैसे कौन-कौन से आइटम हैं जो आपने देखे हैं जो liver को ख़राब करते हैं? जैसे सर मधुर रस से आप प्लीज़ शुरू कीजिए।
ओके, तो जैसे मैंने बताया कि रक्त धातु का पांचभौतिकत्व, रक्त धातु पांचभौतिक है ऐसे बात।
सर मतलब पांच भौतिक मतलब?
भौतिक मतलब उसमें भी पांच महाभूत होते हैं। पृथ्वी, आप मतलब पानी, तेज मतलब अग्नि, ज और वायु और आकाश, ये पांच महाभूत है।
हाँ
तो ये पांच महाभूत रक्त धातु में भी होते हैं। तो ये रक्त धातु का पांचभौतिकत्व जिन जिन चीजों से बिगड़ेगा उन सब चीजों से आपको liver की परेशानी या liver की प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो हमने देखा कि जो पित्त को बिगाड़ेगा वो रक्त को बिगाड़ेगा, ये भी चीज हमने देखी। तो पित्त को बढ़ाने वाली चीजें कौन सी होती है या पित्त को बढ़ाने वाले रस कौन से होते हैं?
जी।
तो जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि पित्त को बढ़ाने वाली तीन चीजें होती है। कटु रस मतलब जो चीजें तीखी होती है, अम्ल रस मतलब जो चीजें खट्टी होती है, और लवण रस मतलब जो चीजें नमकीन होती है। तो अगर मैं यहाँ पे किसी से लेमैन से मतलब किसी भी आम आदमी से पूछूं कि आप कुछ तीखा खा रहे हो, आप कुछ खट्टा खा रहे हो और आप कुछ नमकीन खा रहे हो, इन तीनों में से ज्यादा गर्मी आपके शरीर में कौन पैदा करेगा या इन तीनों में से ज्यादा शरीर में उष्णता कौन बढ़ाएगा? तो जनरली इसका उत्तर आता है कि जो चीज तीखी है वो ज्यादा उष्णता निर्माण करेगी।
जी।
लेकिन यहाँ पे भी आयुर्वेद की विशेषता यह है कि आयुर्वेद बताता है कि जो चीज़ें तीखे हैं उनसे खट्टी चीज़ें जो है वो ज़्यादा शरीर में गर्मी पैदा करेंगी और खट्टी चीज़ों से भी ज़्यादा उष्णता हमारे शरीर में लवण रस मतलब नमकीन चीज़ें पैदा करेंगी।
हम्म।
तो अगर आप शाम को ट्रेन से आते हुए अगर आप फ्राइड दाल खा रहे हैं, मूंग की दाल मिलती है इसलिए बहुत से लोग खाते हैं और वो समझते हैं कि वो पथ्यकर है जिसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में सॉल्ट होता है। अगर आप ट्रेन से आते वक्त शाम को भेल खा रहे हो जिसमें बहुत सारा लवण है, उसमें बहुत सारी खट्टी इमली पड़ी है, अगर आप खारे सिंगदाने खा रहे हो, हेल्दी है इसलिए लोग क्या सोचते हैं कि सिंगदाना हेल्दी है, ओके ग्रांटेड, लेकिन अगर वो आप खारा सिंगदाना खा रहे हो, न, नमकीन सिंगदाना अगर खा रहे हो, रोस्टेड जो होता है और उसमें भी अलग अलग टाइप्स आते हैं, उसमें मसाले वाला भी आता है, तो वो अगर आप खा रहे हो तो वो आपके liver के लिए अच्छा नहीं है।
मतलब नमक में भुना हुआ, ओके।
तो हम लोग ये कह सकते हैं रसों के बारे में, तो स्पेशली अम्ल रस और लवण रस ये हृदय के लिए नुकसान दे सकते हैं,
liver को नुकसान दे सकते हैं,
liver को या फिर यकृत को नुकसान दे, दे सकते हैं। और एक चीज यहाँ पे आती है, जैसे आपने पूछा था कि मधुर रस के बारे में बताइए, तो मधुर रस एक सर्टन लिमिट तक ओके है, क्योंकि अब थोड़ा सा मैं थोड़ा सा मॉडर्न के बारे में चर्चा करूंगा, क्योंकि मधुर रस हम लोग जो शुगर खाते हैं वो क्या होती है, तो शास्त्रीय भाषा में अगर हम उसको हम लोग देखेंगे तो it is known as more or less it is a sucrose, sucrose नाम की शुगर होती है।
हाँ। ओके।
तो ये सुक्रोज बनती किससे है, तो सुक्रोज लगभग ग्लूकोज और फ्रुक्टोज ये दो तरह की शर्करा होती है, इनको मिल मिलजुल कर ये सुक्रोज बनती है। तो इस पर ये ग्लूकोज जो है, ये ग्लूकोज जो है हम सभी को पता है, ये ग्लूकोज इसको हमारे शरीर के हर एक पेशी पहचानती है और इसको यूटिलाइजेशन कर सकती है।
राइट।
मतलब आपकी मसल होगी, उसको काम करना है, उसके लिए वो बोले, उसको अगर आपको ग्लूकोज देते हैं तो वो अच्छी तरह से काम कर पाएगी, it will accept that glucose.
Ji.
Problem कहाँ आता है, ग्लूकोज के साथ में जो फ्रुक्टोज होते हैं वहां पे प्रॉब्लम आता है।
ओके।
और आजकल लोगों का फ्रुक्टोज जिसमें है ऐसे व्यंजन खाने का जो अनुपात है वो काफी बढ़ गया है।
ट्रेंड एक टाइप से आया है।
हाँ, तो ये फ्रुक्टोज आता कहाँ से है? तो स्पेशली ये फ्रुक्टोज जो आता है, जो मकई होती है जिसे हम लोग कॉर्न कहते हैं, तो इस कॉर्न से बनने वाली जो शुगर होती है या उससे बनने वाला जो शुगर सिरप होता है उसको कहा जाता है H F C S, high fructose corn sugar.
हम्म।
तो कॉर्न से बनने वाली ऐसी शुगर जो जिसमें फ्रुक्टोज ज्यादा होता है। तो ये फ्रुक्टोज जो है, तो फ्रुक्टोज डाला क्यों जाता है? इसके लिए दो रीजन है। एक तो फ्रुक्टोज डालना ये कंपनी के लिए ग्लूकोज डालने से सस्ता है, और कंपनी यहाँ पे ऐड कर सकती है कि हम लोग नो नो एडेड ग्लूकोज, या फिर इससे कारण आपका ग्लूकोज नहीं बढ़ेगा, इस नो एडेड शुगर, इससे आपकी शुगर नहीं बढ़ेगी, लेकिन वो फ्रुक्टोज डालते हैं। तो वो क्या बताएंगे, एक तरह तो एक आपको वो बताएंगे कि ये हेल्दी है कंपैरेटिवली, इसलिए आप जो अलग-अलग मार्केट में मिलने वाले जो जूस है, हम लोग किसी कंपनी का नाम नहीं लेंगे, लेकिन अलग-अलग जो हेल्दी जूस है उनका अगर रैपर आप चेक करते हो तो उसमें शुगर, नो एडेड शुगर है, लेकिन साथ में फ्रुक्टोज डाला गया है, वो शायद शुगर से भी ज़्यादा हानिकारक है।
ओहो।
तो कंपनी एक जगह पे हमें मल्टीनेशनल कंपनीज ये दिखाती है कि हम लोग आपके हेल्थ के बारे में सोच रहे हैं, हम लोग शुगर नहीं डाल रहे हैं, इसकी जगह पे हम लोग फ्रुक्टोज डाल रहे हैं, वो शायद जो शायद ज़्यादा तकलीफ देने वाला है और वो सस्ता पड़ता है कंपनी को।
ओके।
दूसरी चीज़, ग्लूकोज की जो मिठास होती है उससे अच्छी क्वालिटी की मिठास और उससे ज़्यादा अच्छा सेटिस्फेक्शन आपको फ्रुक्टोज से मिलता है।
ओहो।
तो फ्रुक्टोज खाने से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन ज़्यादा होता है। इसलिए जो देखिए आप जो लोग एक बार सॉफ्ट ड्रिंक पीना शुरू करते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक में बहुत ज़्यादा मात्रा में हाई फ्रुक्टोज कॉर्न शुगर होती है, तो एक बार उसका आदमी उसका आदी हो जाता है। तो बहुत से ऐसे आज यंग लड़के लड़कियां हम लोग देखते हैं कि वो दिन भर में एक एक डेढ़ डेढ़ लीटर पानी छोड़ के यही पीते हैं, and they are addicted to it, और ये चीज़ उनको पता नहीं है।
Right right absolutely. जी।
दूसरी चीज़, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि ग्लूकोज को मेरे शरीर के हर सेल पहचानती है। ग्लूकोज मेरे ब्रेन में जा सकता है, ग्लूकोज मेरे मसल में जा सकता है।
फ्रुक्टोज को कौन पहचानता है? फ्रुक्टोज को सिर्फ liver की सेल पहचानती है, इसलिए ये फ्रुक्टोज सिर्फ liver में डाइजेस्ट हो पाता है। फ्रुक्टोज बाकी की सेल्स एक्सेप्ट नहीं कर पाती जब तक liver उसके ऊपर काम न कर ले।
ओके।
ग्लूकोज जब शरीर में ज़्यादा हो जाता है तो उसका कन्वर्जन ग्लाइकोजन में हो जाता है, तो ग्लाइकोजन liver में स्टोर रहता है। तो ये ग्लाइकोजन क्या है? अगर सपोज मैं फास्टिंग कर रहा हूं, मैं उपवास कर रहा हूं, ऐसे समय में मेरे बॉडी को अगर ग्लूकोज नहीं मिल रहा है तो ऐसे समय में बॉडी क्या करेगी, ग्लाइकोजन को तोड़ेगी, उससे ग्लूकोज बनाएगी और ये ग्लूकोज मेरी बॉडी में काम में आ सकता है। इसका एक एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं कि अगर मुझे कोई बोनस मिल गया, मैं मुझे हर महीने तनख्वाह मिलती है, मुझे कोई बोनस मिल गया तो मैं क्या करता हूँ, उसकी बैंक में एफडी करवा देता हूँ। और अगर मुझे बेटी की शादी के लिए हो गया और किसी रीज़न की वजह से ज़्यादा पैसे की ज़रूरत है तो मैं क्या करता हूँ, उस एफडी से पैसे निकाल लेता हूँ और उसको यूटिलाइज करता हूँ। तो उसी तरह से बॉडी में भी होता है। तो ग्लाइकोजन एक तरह से बॉडी की एफडी हो गई। ओके, तो ये ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बन सकता है लेकिन फ्रुक्टोज से ग्लाइकोजन नहीं बनता है।
ओके।
फ्रुक्टोज से ग्लाइकोजन नहीं बनता है। और फ्रुक्टोज का जब पाचन होता है बॉडी में तब ट्राइग्लिसराइड नाम का एक हानिकारक फैट बनता है जो हमारे liver को खराब करता है और धीरे-धीरे फिर ये हमारे liver में एक्यूमुलेट होने लगता है। हमारे liver जो होता है उसमें नॉर्मली फाइव परसेंट से ज़्यादा फैट नहीं होता है। तो जब ये फ्रुक्टोज खाने की वजह से ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा बनने लगेगा तो ये जाएगा कहाँ पे? तो सबसे पहले liver में ये रहना, रहना शुरू करेगा, क्योंकि फ्रुक्टोज को सिर्फ हमारा liver पचा सकता है। तो ये धीरे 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 हमारे liver की जो कोशिकाएं होंगी, सेल्स होंगी, उनमें रह के उसको वाइट बना देगा और उसको बड़ा करने लगेगा। जब ये liver से भी नहीं संभलेगा कि liver में अब मेरा इतना फैट हो गया है कि मेरे liver से वो नहीं संभल रहा है, तब क्या होगा, ये धीरे धीरे ये फैट liver से लेकर हमारे आर्टरीज में जाएगा, मतलब हमारे ब्लड वेसल्स में जाएगा, रक्त वाहिनियों में जाएगा और वहां पे जाके ये प्लाक तैयार करेगा, रक्त की गांठ बनाना शुरू करेगा। और इसकी जो वॉल होती है अंदर से, जो हमारे ब्लड वेसल्स होती है, आर्टरीज, वेंस, इनके अंदर जाके ये चिपकने लगेगा। तो बेसिकली हमें ये समझना चाहिए ये फैट बेसिकली आ कहाँ से रहा है, तो ये liver से ही आ रहा है। इसलिए मधुर चीजें खाते वक्त जो कुछ आप आर्टिफिशियल स्वीट्स खाते हो, मतलब फ्रुक्टोज और किस चीज में होते हैं, तो फ्रुक्टोज शहद में होता है, वो, वो हानि नहीं करता है। जो हम लोग मुनक्का खाते हैं, काला वाला मुनक्का हो गया, ग्रेप्स में फ्रुक्टोज होता है, बहुत सारे अलग-अलग फ्रूट्स में भी फ्रुक्टोज होता है, लेकिन वो नेचुरल होने के कारण वो बॉडी को हानि नहीं पहुंचाता है। लेकिन जिन जिन चीज़ों में आर्टिफिशियली कॉर्न से निकाला हुआ हाई फ्रुक्टोज कॉर्न शुगर जो मैंने बताया वो डाला गया है, वो बॉडी को नुकसान करता है। तो इस तरह का इस तरह की जो जो चीज़ें हैं, तो जो चीज़ें ज़्यादा मीठी है ऐसी चीज़ें भी हमें कम खानी चाहिए, क्योंकि आजकल बहुत से अलग अलग चीज़ों में फ्रुक्टोज डाला जाता है, जिसका रीज़न मैंने बताया क्योंकि फ्रुक्टोज की टेस्ट अच्छी आती है और फ्रुक्टोज कंपनी को सस्ता पड़ता है, इसलिए कंपनी तो फ्रुक्टोज ही डालने वाली है। तो जो मैंने थोड़ी देर पहले चीज़ें बताई थी कि जिसके लिए आपको पैकेट खोलना पड़ता है, उस चीज़ से आप थोड़ा बच के रहो। तो मधुर रस जिसमें ज़्यादा है ऐसी चीज़ें, अम्ल रस जिसमें ज़्यादा है ऐसी चीज़ें, लवण रस जिसमें ज़्यादा है ऐसी चीज़ें, इन शॉर्ट अगर हम लोग कहेंगे तो हमारे liver में फैट्स डिपॉजिट कर सकती है या फिर हमारे liver को खराब कर सकती है।
नो एडेड शुगर, ये ये सुन के तो हमें लगता है ठीक है इसके अंदर शक्कर नहीं है, बिंदास पियो। और आपने सर एकदम सही बताया, मेरे ही रिलेटिव्स में मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है जो पानी बिल्कुल नहीं पीते, उनको कोई भी सॉफ्ट ड्रिंक या फ्रूट जूस उनको वही चाहिए। ऐसे पेशेंट्स भी है। एक पेशेंट है मेरे पास कनाडा की, अभी कुछ एक हफ्ते पहले उन्होंने कंसल्ट किया था। उनका बोलना है कि हमारी जो लड़की है वो पानी पीती ही नहीं है, उसको पानी पसंद ही नहीं है, उसका टेस्ट, उसको कुछ इस तरह की जो एडेड शुगर या आपने जो बोला हाई फ्रुक्टोज कॉर्न सिरप जैसी मीठी चीज़ें ही चाहिए। तो हम बहुत बार ऐसे सोचते हैं ठीक है मीठा में मतलब गुड़ उड़ खाएंगे तो liver ख़राब होगा, बट अगर आप इस तरह की पैकेट वाली नो एडेड शुगर के नाम पे चीज़ें आप लिए जा रहे हैं तो ज़्यादा मीठा खा खा के, जैसे सर ने बताया कि वो फ्रुक्टोज भी आपके शरीर की वाट लगा सकता है। नेचुरल ठीक है, आर्टिफिशियल बिल्कुल नहीं। सर मीठे से ही अगर बात चालू हुई है तो और सर आप ऐसी प्रैक्टिस में कौन सी चीज़ें देखते हैं जो कि नेचर में मीठी है बट liver को नुकसान पहुंचाती है या तकलीफ करती है?
यहाँ पे ये चीज़ भी देखना ज़रूरी है, मैंने फ्रुक्टोज के बारे में बताया, इसके बारे में एक बुक रिकमेंड करना चाहूँगा। बहुत सी अलग अलग बुक्स होती है और मुझे पता है कि आपके चैनल के जो फॉलोअर्स है उसमें कई डॉक्टर्स भी है और ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है आपकी, ऐसे मैं मानता हूँ। तो स्पेशली डॉक्टर्स के लिए मैं एक बुक रिकमेंड करना चाहूँगा। डॉक्टर रॉबर्ट लस्टिग नाम के एक डॉक्टर है जो इंडोक्रिनोलॉजिस्ट है। इंडोक्रिनोलॉजिस्ट मतलब हार्मोन्स के स्पेशलिस्ट, ऐसे हम लोग सिंपल भाषा में कहते हैं। ये अमेरिका में है।
जी।
तो ये उन्होंने एक बुक लिखी है जिसका नाम है fat chance,
fat fat chance,
F A T fat chance. ये बुक है जो अमेजॉन पे भी इजीली अवेलेबल है आप आपको। और ये बुक अगर हम लोग पढ़ेंगे तो हमारे ध्यान में आता है कि लगभग 50 टू 60 इयर्स बैक लोग एक दिन में 15 ग्राम शक्कर खाते थे।
ओके।
एक दिन में अलग अलग मात्रा में अलग अलग चीज़ों से आने वाली शुगर वे 15 ग्राम खाते थे। आज अरुण जी ये प्रमाण आप जान के हैरान हो जाएंगे कि ये 75 ग्राम से भी ज़्यादा है।
बाप रे, पाँच गुना से ज़्यादा।
50 साल में हमने 5 गुना तरक्की कहाँ कर ली, जहां करनी नहीं चाहिए थी वहां कर ली। हम लोग 5 गुना ज़्यादा शक्कर खा रहे हैं और उसको पचाने के लिए हम लोग कुछ नहीं करते।
एकदम सही बात।
आज दुर्भाग्य ये चीज़ का है कि लोग बिल्कुल एक्सरसाइज नहीं करते हैं। जो लोग 15-20 साल पहले मेहनत की चीज़ें करती थी। आजकल किसान को भी बहुत कम काम करना पड़ता है, उसको खेत में जो पंप है वो चालू करने के लिए भी वो मोबाइल से ऑपरेट कर सकता है, उसको खेत में जाने की भी ज़रूरत नहीं है।
एकदम राइट। ओके।
रोड के साइड में काम करने वाले पहले लोग रहते थे, नरेगा वगैरह ऐसे स्कीम में काम करने वाले लोग रहते थे, उनकी भी अभी ज़रूरत कम हो गई, क्योंकि एक आदमी है वो जेसीबी लेके आगे पीछे करते रहेगा और दस आदमी का काम कर देगा। तो ये भी चीज़ प्रॉब्लमेटिक है। और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, शायद जो लोग महाराष्ट्र से है वो इस चीज़ से बहुत ज़्यादा रिलेट कर पाएंगे। 1995 में जब महाराष्ट्र में सबसे पहले शिवसेना और बीजेपी की सरकार आई थी, तब बाला साहेब ठाकरे जी ने एक स्कीम शुरू की थी जिसको कहते हैं कि एक रुपया झुणका भाकर।
जी। ओके।
झुणका मतलब एक व्यंजन होता है जो दाल से बनता है, और वो और ज्वार की रोटी, ऐसे उसको भाकरी बोलते हैं, ऐसे एक रुपए में मिलता था।
जी। जी जी। हाँ हाँ।
तो ये चीज़ थी 1995 में जब सबसे पहले महाराष्ट्र में शिवसेना बीजेपी की सरकार आई थी, तब हो उन्होंने ये शुरू किया था। अब एक आधी चीज़ों पे शायद महाराष्ट्र में ये झुणका भाकरी एक रुपए में मिलने वाली जो स्कीम थी, अभी एक रुपए में तो खैर कुछ मिलता नहीं है, ये भी नहीं मिलता है, लेकिन तब उन्होंने 95 में झुणका भाकरी शुरू की थी, उसके सेंटर्स काफ़ी खुले थे। अब हम लोग बात कर रहे हैं 2023 में, अभी शिवसेना सत्ता में नहीं है, आ, लेकिन कुछ साल पहले जब शिवसेना सत्ता में थी तो उन्होंने अभी क्या बेचना शुरू किया, शिव वड़ा पाव।
हाँ हाँ। शिव वड़ा पाव, ओके।
तो जो शिवसेना, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी के अगेंस्ट नहीं बात कर रहा हूं, मैं लोगों के सोचने का तरीका कैसे बोल रहा हूं उसके बारे में बोल रहा हूं, क्योंकि आजकल लोग ना बहुत सेंसिटिव हो गए इस चीज में कि हमारी पार्टी को बोल रही है। ये चीज नहीं है कि लोगों की धारणा कैसे चेंज हो रही है, उसकी वजह से पॉलिटिकल पार्टीज वैसे डिसीजन लेते थे। तो 1995 में जो आदमी रोड के साइड में काम करता था वो भाकरी खाता था और झुणका भाकरी खाता था, वो उसको एक रुपए में मिलती है। आज वही आदमी क्या बोलता है, अरे भाकरी कौन खाएगा, ये गरीबों का खाना कौन खाएगा, मैं आज शिव वड़ा पाव लेके खाऊंगा जो मुझे दस रुपए में मिलता हूं।
हाँ हाँ।
तो हमारी जो एक तरह से उन्नति का मापदंड क्या बन गया, झुणका भाकरी से लेकर वड़ा पाव तक हम लोग आ गए। और liver में तब झुणका भाकरी खा रहे थे तो फैट नहीं था, तो नॉन फैटिक liver से हम लोग fatty liver तक आ गए। तो जिस चीज़ को हम लोग तरक्की बोलते हैं, हम लोग पंद्रह ग्राम से पचहत्तर ग्राम तक आ गए और हम लोग सोचते हैं कि हमने तरक्की कर ली, लेकिन भैया आपकी तरक्की बाहर से भले दिखती हो, वो अंदर से आपको खोखला कर रही है। इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है।
एकदम एकदम कमाल की बात है। और मैं मैंने भी मेरे प्रैक्टिस में कभी ये नहीं सोचा था कि 95 में लोग झुणका भाकर खाने के लिए रेडी थे, जो कि liver में फैट इकट्ठा होने से बचाता था। आज हम वड़ा पाव, तेल वाला वड़ा और जो ब्रेड आइटम खा के वो liver को ख़राब कर रहे हैं और इतना मीठा हम डाल रहे हैं, काम कर नहीं रहे हैं और liver ख़राब हो रहा है। और सोचते हैं कि यार ऐसा क्या हो गया कि अचानक से मेरे liver में ग्रेड वन, ग्रेड टू fatty वाली fatty liver जैसी बीमारियां आ गई। हाई फ्रुक्टोज कॉर्न सिरप के बारे में सर बात की, हम मीठे के बारे में ही सर बात कर रहे हैं। कई लोगों को खाना खाने के बाद मीठा या स्वीट डिश खाना बहुत पसंद होता है। कई लोग हम देखते हैं खाने के बाद गुड़ खाते हैं, चॉकलेट्स खाते हैं और भी कई मीठी चीज़ें खाते हैं। क्या ये भी liver को ख़राब करने का काम करता है?
आ, ये सवाल बहुत अच्छा है। आ, तो दो चीज़ हम लोग तो थोड़ा सा मोटे मोटे तौर पे इसके देख इसको देखेंगे। आ, कि एक जो होता है जिसमें एक्सक्लूसिवली ग्लूकोज होता है वो चीज़ liver के लिए अच्छी है क्या?
जी।
जैसे आपने कहा गन्ने का रस, तो हाँ वो चीज़ liver के लिए ठीक है, लेकिन उसमें और एक फैक्टर ऐड हो जाता है कि वो गन्ने का रस जिस तरह से निकाला जाता है वो गन्ना किस तरह का है।
हम्म हम्म
तो आयुर्वेद में ये बताया गया है कि गन्ना अगर हम लोग उसको दांतों से खाते हैं, अपने दांतों से खाते हैं, चबाकर खाते हैं, तो वो बहुत गुण देने वाला है। लेकिन जब मशीन से उस गन्ने का रस निकालते हैं तो उससे शरीर में दाह मतलब इन्फ्लेमेशन होता है, ये आयुर्वेद कहता है।
ओके।
तो गन्ने का रस अच्छा है क्या? अच्छा है अगर मैं खुद के दांतों से चबा चबा कर उसको खाता हूँ।
चबा
लेकिन गन्ने का रस अगर मैं डायरेक्टली निकाल के पीता हूँ, उसमें बर्फ वगैरह ये भी चीज़ आ जाती है, उसमें लोग भर भर के नमक डालते हैं, तो फिर वो उतना अच्छा नहीं रहता। इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे ज़िंदगी में कभी भी गन्ने का रस नहीं पीना चाहिए। लेकिन क्या होता है कि आजकल ना, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि हेल्थ कॉन्शियस होने के नाम पे लोग कुछ गलतियां करते हैं।
हम्म हम्म
तो अभी क्या हो जाएगा कि लोग सोचेंगे कि ठीक है, हमारा वीडियो देख के भी हो सकता है कि लोग सोचेंगे कि ठीक है अभी मुझे कोल्ड ड्रिंक नहीं पीना है, उसमें फ्रुक्टोज है।
राइट।
लोग एक्सट्रीम चले जाते हैं और लोग रोज जाके कोई गन्ने वाला पकड़ लेंगे और उसके पास जाके रोज जूस पीना शुरू कर दें।
ओके।
तो बेसिकली हमारे शरीर को जो ग्लूकोज मिलता है वो बहुत से चीज़ों से मिलता है, वो कार्बोहाइड्रेट से मिलता है।
जी।
तो आप जो सब्जी खाते हैं उससे भी हमारी बॉडी को ग्लूकोज मिलता है, आप जो रोटी खाते हो उससे भी हमारी बॉडी को ग्लूकोज मिलता है। तो ग्लूकोज मिलने के लिए हमें कुछ मीठा ही खाना चाहिए, ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है।
ओके।
तो कुछ चीज़ें ऐसी होती है, तो ड्राई फ्रूट्स में जो मिठास होती है वो नेचुरल मिठास होती है।
हाँ हाँ।
तो खजूर हो गया या फिर मुनक्का हो गया, इनकी जो मिठास है ये नेचुरल मिठास है।
हाँ हाँ। हाँ।
आजकल पाम शुगर मिलती है, मतलब खजूर से मिलने वाली जो शुगर होती है उसको कहते हैं। तो इन चीज़ें जो नेचुरली है उनका आप प्रयोग करो, लेकिन गन्ने से मिलने वाली शुगर है वो भी अगर ज़्यादा मात्रा में खाएंगे तो वो आपके liver को नुकसान कर सकती है। तो नटशेल में अगर मैं कहना चाहूँ तो एक पंद्रह दिन में एक आध बार अगर आप गन्ने का जूस पीते हैं तो उससे प्रॉब्लम नहीं, उससे शायद इन्फेक्शन आपको हो सकता है, that is the one possibility.
Infection जैसी चीज़ें।
थ्रोट इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर अगर उसमें जो बर्फ यूज़ किया गया है वो अच्छा नहीं है तो उसकी वजह से आपको पेट में इन्फेक्शन भी हो सकता है, ये भी चीज़ है।
ओके।
कभी कभी उससे आपको हेपेटाइटिस ए से होने वाली जो जॉन्डिस होती है, जो खाने पीने की चीज़ों की वजह से होने वाली जो जॉन्डिस होती है, जो पीलिया होता है, वो भी होने की आपको आशंका रह सकती है। तो वो एक बात उसमें है, that can be a source of infection, लेकिन उससे डायरेक्टली नहीं होगा, पर उसमें भी रिपीटेशन नहीं होना चाहिए।
हाँ।
Day in and day out अगर आप वो चीज़ खा रहे हैं तो वो अच्छी नहीं है।
ओके।
आपका खुद का खेत है, उसमें जाके अगर आप दांत से खा सकते हैं और आपके दांतों में वो शक्ति है,
ओके।
नहीं तो क्या हो जाएगा, आप गन्ने से दांत खाना शुरू कर देंगे और दांत गन्ने में फंस जाएगा, बाद में गन्ना ढूंढ, गन्ने से आपको दांत ढूंढना पड़ेगा। तो ये भी चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो ये सभी चीज़ें को देखना बहुत आवश्यक होता है। खाने के बाद का जो मीठा होता है उसकी तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, उससे एसिडिटी की तकलीफ भी बढ़ती है और उससे ये भी बढ़ेगा क्योंकि आपने खाना खाया है। आयुर्वेद कहता है कि खाने की शुरुआत आप मीठी चीज़ों से करो, तो स्वीट डिश खाना ये भारतीय संस्कृति की मान्यता नहीं है।
ओके।
अंत में सब कुछ मीठा हो गया, सब कुछ अच्छा हो गया, ये बॉलीवुड के फिल्मों तक ही हम लोग रखते हैं। खाने को ये नियम लगाना हमारे लिए ज़रूरी नहीं है। तो फलों में जो मीठा होता है वो आप खा सकते हैं, लेकिन फल खाने का भी समय कौन सा होना चाहिए, तो आप शाम का जो वक्त है लगभग तीन से लेकर पाँच बजे तक, चार से लेकर छः बजे तक, ये जो बीच का समय है इसमें आप फल खाओ।
हम्म।
लेकिन खाने के तुरंत बाद फल खाना, खाने के तुरंत बाद चॉकलेट खाना, खाने के तुरंत बाद गुड़ खाना,
फ्रूट सैलड्स खाते सर कई लोग।
फ्रूट सैलड्स खाते हैं जिसमें विरुद्ध आहार भी आ गया, और हमने देखा है कि विरुद्ध आहार किस तरह से अफेक्ट करता है liver की हेल्थ को, क्यों? क्योंकि वो रक्त को दूषित करेगा और in turn it will affect the liver health. तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मीठे के बारे में हमें सोचना चाहिए। लोगों के आप अगर देखोगे तो हर टाइम वी आर सेलिब्रेटिंग, कुछ मीठा हो जाए, कुछ मीठा हो जाए, ये हमेशा लोग इस मोड में रहते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
और जैसे मैंने बोला कि बोला कि पचास साल पहले हम लोग जितना मीठा खा रहे हैं उससे पाँच गुना मीठा हम लोग ज़्यादा खा रहे हैं। तो इतनी ज़्यादा मिठास हमारे बॉडी पे होने से अच्छा, हमारे खून में होने से अच्छा, वही मिठास अगर हमारे ज़बान में होगी तो मेरे मुझे लगता है वो ज़्यादा अच्छी तरह से हम लोग रोगों से दूर रह पाएंगे। तो मिठान मिठ, मिठास जो है वो खून में रहने से अच्छा अगर ज़बान पे होगी तो वो ज़्यादा अच्छी है।
एकदम सही और कमाल की बात बताई सर ने। सर ने बताया कि भाई जबान मीठी रखो पर मीठा ज़्यादा बॉडी में मत डालो, वरना liver की आपकी वाट लग सकती है। और मीठा खा भी रहे तो खाने के पहले खाइए, मीठा पचाने की आपकी बॉडी की शक्ति देखिए। ये नहीं है कि हर हर टाइम कुछ मीठा हो जाए, कुछ मीठा कभी कभार हो जाए आपके पाचन के अनुसार।